Hello friends, I am CA Vardhaman Daga from Arham Institute. आज इस वीडियो में मैं आपको Incometax का, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज का मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन, क्योंकि इसमें अमेंडमेंट भी है, सेक्शन 52 सब सेक्शन 2 क्लॉज 7 बी पढ़ाने वाला हूँ। ध्यान से सुनना क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप करके नहीं देखना। रीज़न ये अमेंडमेंट का पार्ट है यार, एग्जाम में आने के सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। चलो देखते हैं क्या है। बहुत सिंपल, मेरे तरफ ध्यान दो। कोई भी अगर प्राइवेट कंपनी शेयर इशू करती है, शेयर इशू किसमें? Exceeding fair market value. Fair market value से ज़्यादा में अगर कोई भी प्राइवेट कंपनी शेयर इशू करती है अपने शेयर होल्डर्स को, तो उस केस में, उस केस में कंपनी जितना भी फेयर मार्केट वैल्यू से ज़्यादा प्राइस ले रही है शेयर होल्डर से, वो टैक्सेबल है। एग्जाम्पल से समझाता हूँ, आराम से ध्यान दो मेरे तरफ। मैं आपको पूरा समझाऊंगा, चार सिनेरियो से भी समझाऊंगा, इसीलिए बोल रहा हूँ मेरे तरफ ध्यान दो। अगर जैसे मान लो कंपनी के शेयर्स की प्राइस चल रही है, फेयर मार्केट वैल्यू चल रही है हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, कंपनी के फेयर मार्केट वैल्यू है हंड्रेड रुपीज़ और मान लो कंपनी शेयर इशू करती है वन हंड्रेड टेन में, तो कंपनी जो ये टेन रुपीज़ एक्स्ट्रा ले रही है शेयर होल्डर से, ये जो टेन रुपीज़ कंपनी एक्स्ट्रा ले रही है शेयर होल्डर से, ये टेन रुपीज़ टैक्सेबल है as an income from other sources. ये मान के चला जाएगा कि कंपनी ने अपनी ये जो टेन टेन रुपीज़ की इनकम है इसको अनरिपोर्टेड रखा है और इसमें टैक्सेबिलिटी आएगी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में। ये खास बात इंपॉर्टेंट। अब इसमें एक चीज अमेंडमेंट है, ध्यान दो, दो, दो लोगों के ऊपर ये सेक्शन अप्लाई नहीं होता। सबसे पहला दिया हुआ है venture capital fund, venture capital undertaking, venture capital company and most important इस बार का अमेंडमेंट स्पेसिफाइड फंड। सर ये स्पेसिफाइड फंड है क्या? स्पेसिफाइड फंड वो है ऐसी कोई भी चीज जो रजिस्टर्ड इन इंडिया हो, चाहे ट्रस्ट हो, कंपनी हो, बॉडी कॉर्पोरेट हो, जो कैटेगरी वन या category two of the companies act के अंदर फॉल करती है, प्लस सेबी के पास रजिस्टर्ड है। सर हमें एग्जाम पर्पस के लिए क्या याद रखना है? ये स्पेसिफाइड फंड याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अमेंडमेंट है इस बार का, और अगर अमेंडमेंट है तो आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, इसके सबसे ज़्यादा होते हैं। आया ये समझ? ये बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप ये स्पेसिफाइड फंड याद रखो, इनके ऊपर ये सेक्शन अप्लाई नहीं होता। इसका मतलब अगर ये फेयर मार्केट वैल्यू से ज़्यादा में भी अगर शेयर इशू करते हैं तो जितना एक्स्ट्रा भी होगा वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल नहीं होगा, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, अब ये तो नॉर्मल मैंने आपको बताया, अब इसके कुछ चार सिनेरियोज मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ध्यान दो मेरे तरफ। पहला सिनेरियो है, अगर किसी कंपनी की फेस वैल्यू चल रही है हंड्रेड, फेयर मार्केट वैल्यू शेयर्स की वन हंड्रेड टेन है और इशू प्राइस वन ट्वेंटी है, फेयर मार्केट वैल्यू कितनी थी? 110, इशू प्राइस कितनी हो गई? 120। क्या 10 रुपीज ज़्यादा है? यस, 10 रुपीज ज़्यादा है। कहाँ टैक्सेबल होगा? Income from other sources. Simple. Second देखो, face value 100, fair market value 110 and issue price 105 है। ये 110, ये 105, 110, 105, बच गए। फेयर मार्केट वैल्यू से कम में इशू की हो, बच गए। तीसरा देखो, face value 100, fair market value 90 और इशू प्राइस 98। क्या फेयर मार्केट वैल्यू से ज़्यादा है? यस, ज़्यादा है। पर अगर आपने एक बात नोटिस करी तो देखो फेस वैल्यू 100 है और इशू प्राइस 98 है, बच गए आप, बच गए। आपका जो इशू प्राइस जो आपने इशू किया है वो आपका फेस वैल्यू से भी ज़्यादा नहीं है, इसीलिए बच गए। अदरवाइज ये ज़्यादा होता तो आपके हाथ में टैक्सेबिलिटी आती, बच गए। अगला वाला पॉइंट देखो, face value 100, fair market value 90 और इशू प्राइस 110। इस केस में आप फंस जाओगे, इस केस में आप फंस जाओगे। सर क्यों फंसेंगे हम इस केस में? सिंपल है, इस केस में हम इसलिए फंस जाएँगे क्योंकि देखो 100 रुपये फेस वैल्यू थी, फेयर मार्केट वैल्यू 90 थी और इशू प्राइस 110। क्या फेयर मार्केट वैल्यू से ज़्यादा है? यस सर ज़्यादा है। क्या फेस वैल्यू से भी एक्सीड कर गई? यस सर फेस वैल्यू से भी एक्सीड कर गई। तो यहाँ पर जो डिफरेंस है 20 रुपीज़ का, ये टैक्सेबल है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है यार ये, ये प्रैक्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। रीज़न ये प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंस का ये है कि एग्जाम में आने के चांसेस है, क्योंकि इस सेक्शन में अमेंडमेंट है, आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, बहुत ध्यान से पढ़ना। अगर कोई फिर भी डाउट है आपको तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो, मैंने ये आपको पूरा सेक्शन अच्छे से एक्सप्लेन किया। जितना हो सके फ्रेंड्स तक शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलना, क्योंकि आगे आपको गिफ्ट की टैक्सेबिलिटी बहुत सारी वीडियोस आपकी आगे और कवर होगी और मैंने बहुत सारी Incometax से रिलेटेड वीडियोस डाल सक-, चुका हूँ, तो आप उसको भी देख सकते हो। आपका हर चीज़ कवर होगा मेरे साथ साथ, आपकी मेरे साथ साथ एग्जाम तक प्रिपरेशन हो जाएगी। फ्रेंड्स तक शेयर करो, सब बैठ के पढ़ेंगे। नवंबर में एग्जाम से let's start यार, अब नहीं तो कभी नहीं। पढ़ते हैं, मेहनत करते हैं, फोकस रखते हैं, ठीक है। Thank you friends.